Hello dear friends, welcome back to my new video. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan board class eleventh Hindi के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप ईयरली एग्जाम में 100 में से 100 नंबर लाना चाहते हो तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। इस वीडियो में हम आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे और ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है उनके अंदर आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन, सत्य असत्य और मिलान वाले, छोटे बड़े सभी तरह के क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। तो आपको इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सही विकल्प चुनकर लिखे, यानी कि आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन है कि कबीर को वाणी का डिटेक्टर किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके option number B, Hazari Prasad Dwivedi. यह बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि प्रकृति के चितेरे कवि है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर है सुमित्रा नंदन पंत। और ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि मीराबाई की मूल भाषा राजस्थान की कौन सी भाषा का प्रभाव दिखाई देता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर ब, ब्रज। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार है कि वे आके कविता का मूल स्वर है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर ब, प्रगतिवादी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच है कि कविता का गांधी कहे जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपके option number A, Bhawani Prasad Mishra. Question number छः, पंत ने कविता के लिए चित्र भाषा संबंधी विचार प्रस्तुत किए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर से पल्लव। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात है, वे तुम्हारा मन समझकर अपनापन समझकर घर की याद कविता की उपरोक्त पंक्तियों में तुम्हारा शब्द किसके लिए आया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर ए, पिता के लिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ है, दुष्यंत कुमार त्यागी की रचना एक कंठ विस्पाई किस विधा की रचना है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपके ऑप्शन नंबर दे, गीति नाट्य। ये ऑप्शन आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, अभी हम कुछ करते हैं, ये देखिए इसका राइट आंसर है आपके ऑप्शन नंबर दे, गीति नाट्य। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ है, निर्मला पुतुल मूलतः किस भाषा के कवयित्री है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर ब, संथाली। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दस है कि छाड़ी दई कुल की हानि का करिए कोई रेखांकित शब्द से तात्पर्य है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपके ऑप्शन नंबर से मर्यादा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन सा एक खंड बीजक का नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपके ऑप्शन नंबर ए, पद। क्वेश्चन नंबर बारह, जिस प्रकार आत्मा के मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है उस प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। उपरोक्त कथन किसका है? तो इसका राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर है रामचंद्र शुक्ल। इसके बाद हम देखने वाले हैं रिक्त स्थान वाले क्वेश्चंस। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि कबीर की एकमात्र रचना है।
जो तीनों भागों साकी शब्द रेमेनी में विभक्त है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपके बीजक। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कबीर के अनुसार परमात्मा है तो कबीर के अनुसार परमात्मा एक है। क्वेश्चन नंबर तीन, मीरा के गुरु थे, मीरा के गुरु रैदास थे। क्वेश्चन नंबर चार, आरोह में संकलित मीरा के पद से लिए गए हैं तो आरोह में संकलित जो मीरा के पद है वो मीरा मुक्तावली से लिए गए हैं। और ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको इनको अच्छे से याद करना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हिंदी कविता में प्रकृति को पहली बार प्रमुख विषय बनाने का श्रेय दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर पंत। प्रकृति को पहली बार प्रमुख विषय बनाने का श्रेय पंत को जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर छः, सुमित्रानंदन पंत अरविंद के से प्रभावित थे, किससे प्रभावित थे? मानववाद। सातवां, वे आके कविता में डैश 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 की मार्मिक व्यवस्था का चित्रण हुआ है। तो इसका राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर किसान। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा आपके किसान, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम और आगे बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन है, भवानी प्रसाद मिश्र से प्रभावित थे कई, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके गांधीवाद। नवा है, सहजलय के कवि है, तो सहजलय के कवि भवानी प्रसाद मिश्र है। क्वेश्चन नंबर दस है, साये में धूप दुष्यंत कुमार का कौन सा संग्रह है? गजल संग्रह है। ग्यारह है, नगाड़े की तरह बजते हैं शब्द की रचना है, किन की रचना है? निर्मला पुतुल की। क्वेश्चन नंबर बारह है, घर की याद कविता में कवि के पिता किसका पाठ करते हैं? गीता का। सतपुड़ा के घने जंगल की कविता है, तो इसका राइट आंसर होगा आपके भवानी प्रसाद मिश्र। तो ये कुछ रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन थे जो हमने देखे। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है वो पूछ रहा है आपको सत्य असत्य लिखिए, यानी कि आपको यहाँ पर जो स्टेटमेंट्स दे रखे हैं वो सत्य है या असत्य आपको बताना है। पहला है मीराबाई की भक्ति दाम्पत्य भाव की है, तो ये कथन बिल्कुल सत्य है। दूसरा है कबीर ब्रजभाषा के कवि है, तो ये क्वेश्चन बिल्कुल गलत है। तीसरा है कबीर ने बाहरी आडंबरों का विरोध किया है, ये बात बिल्कुल सही है। मीरा की मूल भाषा राजस्थान पर अवधी भाषा का प्रभाव है, ये कथन बिल्कुल गलत है। पांचवा है पंत की ताज कविता छायावादी कविता है, तो ये कथन भी बिल्कुल गलत है। किसान की गाय का नाम मुजरी था, बिल्कुल था। सूर्य का स्वागत का संग्रह दुष्यंत कुमार त्यागी का है, ये कथन भी बिल्कुल सत्य है। निर्मला पुतुल का संबंध झारखंड से है, ये भी कथन बिल्कुल सत्य है। तो ये कुछ सत्य असत्य वाले देखे हमने। अब हम देखते हैं सही जोड़ी बनाकर लिखिए। आपको मिलान करना है, अपने बचपन में क्या होगा ऐसे मैच पेयर।
तो पहला है गीत फरोस। तो जो गीत फरोस है उसको आपको मिला देना है भवानी प्रसाद मिश्र से। दूसरा है युगवाणी, युगवाणी को मिलाना है आपको सुमित्रा नंदन पंत से। तीसरा है छोटे छोटे सवाल, इसको आपको मिलाना है दुष्यंत कुमार त्यागी से। फिर चौथा है अपने घर की तलाश में, इसको आपको मिला देना है निर्मला पुतुल से। फिर जो राजस्थानी भाषा है उसको आपको मिला देना है अपनी मीराबाई से। और फिर जो सद्दुकड़ी है उसको आपको मिलाना है अपने कबीर साहब से। और जो संथाली है वो अभी हमने ऊपर भी देखा था निर्मला पुतुल। फिर खड़ी बोली, खड़ी बोली को मिलाना है आपको राम नरेश त्रिपाठी से। तो ये कुछ मिलान वाले क्वेश्चन थे कि इनमें आपको सही जोड़ी यानी कि मिलान करना है। अब हम देखते हैं एक वाक्य में उत्तर लिखे, यानी कि आपको एक वाक्य के अंदर इन क्वेश्चंस के उत्तर लिखने हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि कबीर भक्ति काल के अंतर्गत निर्गुण भक्ति की कौन सी धारा के कवि है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ज्ञानाश्रय। ज्ञानाश्रय। जो कबीर है वो भक्ति काल के अंतर्गत निर्गुण भक्ति की ज्ञानाश्रय, ज्ञानाश्रय काव्य धारा के कवि है। इसके बाद क्वेश्चन सेकंड है कि मीरा ने अपना आराध्य किसे माना है? तो ये तो सब जानते हैं कि मीरा ने अपने आराध्य प्रभु श्री कृष्ण को माना है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि मीरा के लिए विष का प्याला किसने भेजा था? राणा जी ने। राणा जी ने, राणा जी ने भेजा था ना मीरा को विष का प्याला। चौथा है राम नरेश त्रिपाठी किस युग के कवि है? तो जो हमारे राम नरेश त्रिपाठी है वो छायावादी, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ छायावादी, छायावादी, ये लीजिए छायावादी। आप ध्यान रखिएगा राम नरेश त्रिपाठी छायावादी युग के कवि है। पांचवा है हिंदी साहित्य में बाल साहित्य के जनक कौन माने जाते हैं? तो हिंदी साहित्य में जो बाल साहित्य के जनक है वो राम नरेश त्रिपाठी माने जाते हैं। राम नरेश त्रिपाठी। ओके, फिर छठा है वानर नामक बाल पत्रिका का संपादन किसने किया? तो इस क्वेश्चन का आंसर भी होगा आपके राम नरेश त्रिपाठी। क्वेश्चन नंबर सात है प्रकृति का मानवीकरण कौन से वाद की प्रमुख विशेषता है? तो प्रकृति का मानवीकरण छायावाद, छायावाद। क्वेश्चन नंबर आठ है मिलन खंड काव्य के रचयिता कौन है? तो मिलन के रचयिता हमारे राम नरेश त्रिपाठी जी है, आपको ध्यान रखना है। घर की याद कविता में कौन किसको याद कर रहा है? तो घर की याद कविता में एक पुत्र है वो अपने परिवार को याद कर रहा है। एक पुत्र किसको याद कर रहा है? अपने परिवार को, अपने परिवार को। ठीक है, ये सारी चीजें आपको समझ में आ रही होगी। अब हम नेक्स्ट पेज की ओर बढ़ते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दस है, मीरा की प्रेम रूपी बल में कौन सा फल आया है? तो आनंद, आनंद। ठीक है, ये हो जाएगा दसवां। इसके बाद आगे के जो भी क्वेश्चन है इन क्वेश्चंस को हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।